Hello everyone, welcome to this amazing platform of our channel Panacea for Competitive Examinations and I am Piyush. तो इस पर्टिकुलर सेशन में हम बात करेंगे जो आपका LIC ADO का नोटिफिकेशन है आउट हो चुका है। तो अभी ये जो नोटिफिकेशन है ना पर्टिकुलर, सबसे पहले जो है ईस्टर्न जोनल ऑफिस कोलकाता की तरफ से आया है और हो सकता है कि आपको अभी 21st actually में इसके फॉर्म फिलिंग जो है 21 जन से स्टार्ट होगा। तो तब तक आपका क्या होगा कि अदर जो भी जोन्स हैं LIC के उनका भी नोटिफिकेशन आ जाएगा। बट जो आपका एग्जामिनेशन की डेट होगी, सिलेबस होगा, एग्जाम का पैटर्न होगा, सैलरी होगी, है ना, ये सारी की सारी चीज़ें तो सेम ही रहेंगी। बस जो वैकेंसीज होगी वो अलग अलग जोन के डिविजनल ऑफिसेस में आती हैं। जैसे कि अगर मैं ये बात करूँ तो ये आपका है ईस्ट जोनल ऑफिस कोलकाता की वैकेंसीज, जिसमें अगर हम ब्रेकअप देखते हैं तो ऐसा है कि आसानसोल में आपका 27 जनरल की है, टोटल 53 है। तो ओवरऑल आपका फिर ऐसे ही गुवाहाटी भी इसमें आ जाता है, जलपाईगुड़ी भी आ जाता है, जोरहाट, खड़गपुर, KMDO 1, ये बेसिकली कोलकाता के दो डिवीज़न होते हैं। कोलकाता में इनके LIC के दो डिवीज़न है। तो इनमें आपका इस तरीके से टोटल वैकेंसीज है जनरल की 440 ओवरऑल और 1049 जो है अपनी टोटल है। बेसिकली ये जोन वाइज ही आपको फॉर्म फिलअप मांगेंगे और आप जिस भी डिवीज़न के लिए इसमें अपना जो है आपके आसपास पड़ता है उसके लिए अप्लाई कर सकते हो। अब ADO क्या होता है, असिस्टेंट डेवलपमेंट ऑफिसर होता है। अब इसका प्रमोशन जाता है DO पे, तो इसके बारे में भी बात करेंगे, देखते हैं अभी आगे क्या प्रमोशनल एस्पेक्ट है। बेसिक बेसिक सी बातें हम इसमें जो है कर रहे होंगे। एंड फटाफट से पहले जो भी इंपॉर्टेंट बातें हैं वो देख लेते हैं। तो सबसे पहले आपके पास में शेड्यूल ऑफ इवेंट, यानी कि हमारे पास आपका जो एग्जाम फॉर्म फिलिंग है वो स्टार्ट हो रहा है 21 जनवरी 2023 से, यानी कि आपका अभी 3 दिन बाद से आपका ये फॉर्म फिलअप स्टार्ट हो जाएगा। 10 फरवरी तक आप इसके फॉर्म अप्लाई कर सकते हो एंड then call letter आपके आ जाएंगे 4 मार्च तक। एग्जामिनेशन इसका प्री का होगा 12 मार्च को और मेंस का एग्जामिनेशन होगा 8 अप्रैल को, ठीक है। तो ये इन्होंने आपका प्रीलिम्स का और मेंस के एग्जामिनेशन की डेट भी दे दी है और उसकी ज्वाइनिंग भी आपकी जल्दी ही हो जाती है ना। बैंकिंग या इंश्योरेंस के जो भी एग्जामिनेशंस हैं वो जल्दी ही सारी प्रोसेस को करा लेते हैं, तो ये एक बात बढ़िया है। बाकी अगर आप जॉब रिक्वायरमेंट की बात करो तो देखो मैं आपको जॉब रिक्वायरमेंट के बारे में बेसिक सी बातें बता देता हूँ कि ये जो ADO होते हैं ना, ADO का मेन काम क्या है कि जो आपने देखा होगा आपके रिमोट लेवल पे या फिर आप अगर कहीं लोकल जगह रहते हो, अर्बन प्लेस पे रहते हो, तो वहाँ पे क्या होते हैं, लोकल एजेंट्स होते हैं ना LIC के। तो इन लोकल एजेंट्स को अपॉइंट करने का काम, उनको ढूंढने का काम, आपको अलग अलग टूर करने पड़ते हैं। जो भी एरिया यहाँ पे किसी कैंडिडेट को दिया गया तो उसमें आपको जाके देखना कि भाई किसके पास में कितना परसेंटेज यहाँ पे इंश्योरेंस कवरिंग है, मतलब ये ना काफ़ी डेटा वाला काम होता है। फिर आपको लोग इधर उधर जो है घूमना भी पड़ता है थोड़ा सा, इसमें फील्ड वाली जॉब होती है, ठीक है। एक चीज़ मैं आपको बता दूं, ये क्या होता है, फील्ड की जॉब होती है। अब आपको क्या करना है, जो भी आफ्टर सेल सर्विस है, यानी कि क्या होता है आपका सेल्स जब भी होती है तो एक प्री सेल सर्विस होती है कि हम कस्टमर के पास कैसे जाएंगे, उनको टच पॉइंट कैसे कराएंगे, फिर आपकी सेल्स हो जाती है। फिर आता है आफ्टर सेल सर्विसेज, यानी कि आपने सेल्स तो कर दिया, अब उनको आप किस तरीके की सर्विसेज दे रहे हो, तो वो आती है आफ्टर सेल सर्विसेज। और LIC के आफ्टर सेल सर्विसेज का काम सीधा का सीधा ADO से बनता है।
यानी कि एक काम क्या हो गया, कस्टमर को ढूंढ के लाना, उसको बेचना, है ना, LIC की पॉलिसीज़ बेचना, तो वो काम आपको नहीं करना होगा। बट आजकल देखो यार ऐसा है कि जितने भी बैंकिंग जॉब हैं या फिर इंश्योरेंस के जॉब्स हैं उसमें सभी करा लेते हैं, बट मेजरली ADO का काम ये नहीं होता कि वो पकड़ के बेचे। इनका काम होता है कि अब जब सेल्स हो चुकी है, जो भी हमारे एग्जिस्टिंग कस्टमर हैं उनको आफ्टर सेल्स सर्विसेज देना, ये इनका जो है मेन काम होता है। अगर अब इसके अलावा सपोज करो किसी एरिया में इतनी ज़्यादा सर्विसेज देनी ही नहीं है, है ना, वो जल्दी हो गया काम, तो आपको फिर वो काम भी करना पड़ेगा कि भाई आप बेचो भी, है ना। बेचने का काम बेसिकली क्या होता है कि ये ADO है, अब ये ADO के साथ में होंगे कुछ इंश्योरेंस एजेंट्स, ठीक है, जिनको हम IA बोलते हैं। तो IA क्या करेंगे कि लोगों को ढूंढ के लाएंगे, है ना, कि इसे बीमा देना है, इसे पॉलिसी देनी है। तो जो भी पॉलिसीज़ होती है बेसिकली ये इंश्योरेंस एजेंसी करते हैं, और इनको सिखाने का काम आप ADO as ADO या फिर जो DO promote होके बन जाते हैं ADO, तो इन लोगों का काम होता है, इनके पास में कुछ ना कुछ एजेंट्स होते हैं, इनके थ्रू बिजनेस बनाना, कॉन्टैक्ट बनाना, आफ्टर सेल सर्विसेज देना, और पूरे एरिया में पूरी LIC की जो भी बातें हैं वो आपको लोगों तक इन्फॉर्मेशन इसकी देनी है। आपकी जो पोस्टिंग है वो अर्बन और रूरल एरियाज दोनों में हो सकती है। तो ये जो है बेसिक बेसिक काम होता है, मैंने आपको बता दिया। अब आपको आइडिया लग गया होगा कि इसमें हमें काम क्या करना होता है ना ADO में, क्योंकि यूट्यूब पे भी या कई जगह इसकी इन्फॉर्मेशन है नहीं अच्छे से, because कई लोगों को लगता है कि क्या काम होता है, बिल्कुल हमेशा फील्ड पे रहना पड़ता है, बेचना ही पड़ता है हमेशा, तो ऐसा नहीं है, मतलब ठीक ठाक जॉब होती है, ओकेश टाइप जॉब है ये। मैं बार बार असिस्टेंट बोल रहा था, ये अप्रेंटिस डेवलपमेंट ऑफिसर होता है, सॉरी, because apprentice basically क्या हो गया, इसमें जो भी आपके अप्रेंटिसशिप ही होती है, ठीक है। इसके बाद क्या होता है कि आप प्रोबेशनरी डेवलपमेंट ऑफिसर बनते हो। ADO का काम क्या हो गया, इसमें जो भी आपके IA हैं उनको ट्रेन करके अपना एक पूरा नेटवर्क बनाना, ठीक है। जिसका जिसका इसमें जितना अच्छा नेटवर्क होगा ना उतना ही ज़्यादा बेनिफिट होता है। अगर आपको सेल्स में थोड़ा सा इंटरेस्ट है या फिर आप नेटवर्क बिल्डिंग अच्छी कर पाओगे, या फिर आपको अपने मतलब आपको ये काम कराना आता है ना कि अपने नीचे वाले बंदे से काम करा लो, तो उसमें बहुत सारे इंसेंटिव्स होते हैं, भर भर के इंसेंटिव हैं, आपको बहुत सारे गिफ्ट दिए जाएंगे LIC के द्वारा। तो ये सब कहानी है। फिलहाल अप्रेंटिस बन के आप इसमें जाते हो तो इसमें आपको क्या मिलेगा, कुछ स्टाइपेंड मिलेगा। स्टाइपेंड इनका होता है 51,500 का, जो कि जो फ्रेशर आते हैं ना उनके लिए ये स्टाइपेंड होता है। फिर अब इसमें कहानी क्या है कि आप जैसे अप्रेंटिस हो अभी, ठीक है, ये जैसे ADO है, अप्रेंटिस डेवलपमेंट ऑफिसर, ये बनेगा PDO, फिर PDO बनता है DO, ठीक है। इस तरीके से इसमें आपका जो है प्रमोशन या फिर आप ये कह लो ये हायरार्की होती है। पहले आप अप्रेंटिस होते हो, फिर आप होते हो उसमें प्रोबेशनरी डेवलपमेंट ऑफिसर, फिर आप बन जाते हो डेवलपमेंट ऑफिसर। अब डेवलपमेंट ऑफिसर के जो है पूरे तरीके से नेटवर्क्स बने होते हैं, इनके पास में अच्छे खासी IA होते हैं, इंश्योरेंस एजेंट्स, तो यहाँ से आपका काम जो है स्मूथली चलने लग जाता है। लेकिन यहाँ पे जो है आपको काफ़ी हसल करना पड़ेगा ADO PDO के जॉब में। जैसे अब आप PDO बन जाते हो फिर आपका बेसिक पे बन जाता है 35,650। अब ये जो है ये बेसिक पे प्लस DA वगैरह मिला के ही था, इसमें आपको और कुछ नहीं मिलता है, एक स्टाइपेंड मिलता है। बट जैसे ही आप PDO बन जाओगे, that is probationary development officer, आपका जो बेसिक पे वाला स्लैब है वो आ जाएगा 3560 का। ये देखो ये स्लैब गया है ना, ये स्लैब इस तरीके से जाता है 90,205 रुपीज़ तक। फिर अब इसी तरीके से आपको देखो ये दे रखा है total emoluments at the minimum of the scale, यानी कि जो भी आपका HRA मिला के, CT compensatory allowance मिला के आपका ये 56,000 रुपीज़ जो है एक ए क्लास सिटी में बनता है। अब इसके अलावा आपको इसमें कई सारी चीज़ें मिलती हैं, ग्रेचुइटी मिलती है, डिफाइंड कॉन्ट्रीब्यूटरी पेंशन स्कीम मिलती है, LTC, medical benefit, group insurance, group personal accident insurance, तो बहुत सारी चीज़ें होती है, ठीक है। इंश्योरेंस वाले काफ़ी इसमें आपको बेनिफिट मिल जाते हैं। बाकी की चीज़ें जैसे कि लेदर बैग और ब्रीफ केस का अलाउंस हो गया, मोबाइल हैंडसेट का अलाउंस हो गया, तो ये सारी की सारी चीज़ें भी आपको मिलती हैं। और ये मैंने आपको बताया ना, ये DO जो होते हैं ना, इनको बहुत अट्रैक्टिव परफॉर्मेंस लिंक्ड इंसेंटिव मिलते हैं। जैसे आप कंफर्म हो गए सर्विस में, आप DO बन जाते हो, आपने अच्छा काम कर दिया, कोई अच्छी पॉलिसी भेज दी, कुछ एक अमाउंट अपना टारगेट पे अचीव कर लिया, तो बहुत मस्त इसमें इंसेंटिव मिलता है। मतलब कई लोग तो ऐसा करते हैं कि इंसेंटिव पे ही उनकी ज़िंदगी चल रही होती है, सैलरी वाला अकाउंट उन्होंने साइड में रोक के रखा होता है, ठीक है। तो ये बट बहुत ही उस केस में है जब आपको उसमें इंटरेस्ट हो, है ना। तो I guess आप लोग मेरी बात समझ रहे होगे। तो अब आगे आते हैं कि सर आपने बता दिया कि ADO से बनते हैं PDO, PDO से बनते हैं DO, तो ये अप्रेंटिसशिप का टाइम कितना होता है? तो देखो ADO को क्या करना है, थ्योरेटिकल और फील्ड सेल्स ट्रेनिंग करनी होगी, जो भी पीरियड LIC ने डिसाइड किया होगा, इन्होंने अभी खुल के बाहर नहीं दिया है। तो जैसे ही आपका अप्रेंटिसशिप का कुछ टाइम ड्यूरेशन ये दे देंगे आपको कि इतना थ्योरेटिकल और फील्ड सेल्स, यानी कि आपको कुछ पढ़ाया जाएगा कि ये ये काम करना होता है, फिर आपको उस फील्ड में उतार दिया जाएगा, जिस हिसाब से आप काम करोगे उतने टाइम में आपका ये अप्रेंटिसशिप का पीरियड पूरा हो जाएगा। फिर आप क्या बन जाओगे, अप्रेंटिस डेवलपमेंट ऑफिसर से PDO बन जाओगे, ठीक है। तो PDO का तो फिक्स होता है कि आप एक साल 1 ईयर जो है, 1 ईयर आपका कई लोगों का होता है, मतलब मोस्ट प्रोबेबली आपका 1 ईयर का टाइम होता है PDO का। मैक्स टू मैक्स ये आपका 2 ईयर तक जाता है कि भैया 1 साल से 2 साल तक आप PDO बन के रहोगे, और इसके बाद में आपका कंफर्मेशन जैसे ही, मतलब जो भी आप परफॉर्मेंस है वो ये सारी की सारी कहानी ना परफॉर्मेंस पे बेस होती है कि भैया अप्रेंटिसशिप में जैसा परफॉर्मेंस करोगे, अपनी जो भी आपने ट्रेनिंग करी है उसके हिसाब से आपको प्रोबेशन में डाल देंगे। प्रोबेशन में आपने 1 साल में बढ़िया काम कर दिया, सीधा 1 साल के अंदर आपको ये DO बना देंगे, फिर आपका ये पक्का काम हो जाता है ना। तो आप लगा लो कि करीबन यही है, 2 साल तक का इस तरीके से टाइम आपको लग जाता है, ऑन एन एवरेज बता रहा हूँ, बाकी चीज़ें इसमें अलग भी होती हैं। तो अब जो रिक्रूटमेंट है वो 3 कैटेगरी में होता है, LIC agent की कैटेगरी में, LIC employee category में और अदर कैटेगरी जो ओपन मार्केट, यानी कि जो फ्रेश कैंडिडेट होते हैं वो इसके लिए अप्लाई कर पाएंगे। LIC agent कौन होते हैं, जो कि LIC के बताया मैंने IA है ना, ये जो IA होते हैं जो पहले से सेलेक्ट करके रखा है, अब इनको भी तो आगे बढ़ाना पड़ेगा ना जो अच्छा काम कर रहे हैं, तो उनके लिए ये अलग से होता है। और LIC के जो एम्प्लॉईज़ हैं ऑलरेडी उनके लिए भी रिक्रूटमेंट होता है। तो 3 तरीके से रिक्रूटमेंट आपका होता है। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन देख लेते हैं, आप लोग तो फ्रेशर्स ही हो तो आपकी बात करेंगे।
यानी कि आप क्या हो भाई, ओपन मार्केट वाले बंदे हो, तो आपका applicant from open market for recruitment as an ADO, जो भी अर्बन या रूरल एरियाज में है उनके पास में एक बैचलर्स की डिग्री होनी चाहिए आपका, जो कि रिकॉग्नाइज करती हो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया। तो वही आपका सिंपल सी, यानी कि आपके पास बैचलर डिग्री होनी चाहिए, ज़्यादा कुछ चाहिए नहीं है इनको। और एज जो है आपका 21 ईयर्स की हो जानी चाहिए, 30 साल से ज़्यादा नहीं, 21 साल से कम नहीं। यानी कि आपका जो भी इसमें डेट दी गई है वो 1/1/2023 की ले रहे हैं, ठीक है। तो ये याद रखिएगा, डेट ऑफ रिकॉर्डिंग क्या है, 1 जनवरी 2023। और ये आप देख लेना, ये दोनों की दोनों डे जो है वो इंक्लूसिव है, यानी कि अगर आप 1/1/2002 को पैदा हुए हो तो आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हो, 2/1/1993 को पैदा हुए हो तब भी आप फॉर्म जो है अप्लाई कर सकते हो, ठीक। ये कहानी क्लियर है यहाँ तक। अब क्या है भैया, एक्सपीरियंस। अब ये एक्सपीरियंस आपके काम की चीज़ है नहीं, और बाकी ओपन मार्केट में प्रेफरेंस ज़रूर दे सकते हैं जिनके पास में थोड़ा सा एक्सपीरियंस है, आपने कहीं प्राइवेट जॉब में काम किया है, लाइफ इंश्योरेंस इंडस्ट्री में या फिर फाइनेंशियल प्रोडक्ट में या NBFC वगैरह में, तो आपका यहाँ पे थोड़ा सा प्रेफरेंस दे देंगे ये। अब ये कहानी जो है, ये नेट ईयर प्रीमियम क्या होता है ये आपको समझने की ज़रूरत है नहीं, because ये जो है अपना जो भी उनके एम्प्लॉयज़ होते हैं उनके लिए है। सिलेक्शन प्रोसीजर देखो भैया, ओपन मार्केट का यहाँ पे क्या होगा, दो फेजेस होंगे आपके, यानी कि एक प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन होगा, प्रीलिम्स का एग्जामिनेशन, और दूसरा होगा मेंस का, जिसे आप फेज़ 1 फेज़ 2 भी बोल सकते हो। पहले वाले फेज़ में आपका रीजनिंग एबिलिटी 35 क्वेश्चन 35 मार्क्स के आएंगे, 20 मिनट का टाइम मिलेगा। न्यूमेरिकल एबिलिटी 35 35 20, फिर आपका इंग्लिश लैंग्वेज 30 30 20, इस तरीके की कहानी है। अब इंग्लिश लैंग्वेज टेस्ट जो है वो आपका क्वालिफाइंग इन नेचर है और इंग्लिश लैंग्वेज के मार्क्स आपके रैंकिंग के लिए काउंट नहीं किए जाएंगे, ठीक है। तो ये एक जिनको इंग्लिश नहीं आती है उनके लिए बहुत अच्छी बात है। अब candidate 20 times of the number of vacancies in each category subject to availability will be shortlisted for mains examination. इन्होंने यहाँ पे सीधा बोला हुआ है कि 20 टाइम्स जो है ये बच्चे लेंगे। IBPS जो है खुल के सामने बात को नहीं रखता है कि हम कितने टाइम्स लेंगे, बट इन्होंने रख दिया है। अब मेंस एग्जामिनेशन आपका क्या होगा कि भैया रीजनिंग और न्यूमेरिकल एबिलिटी 50 क्वेश्चन 50 मार्क्स, और ड्यूरेशन ये देखो कंपोजिट है यहाँ पे 120 मिनट की, यानी कि फेज 2 जो मेंस एग्जामिनेशन है ना उसमें सेक्शनल टाइमिंग नहीं है। टोटल आपको टाइम मिलेगा 2 घंटे का, मस्त बैठ के क्वेश्चन सॉल्व करो। फिर आपका आएगा जनरल नॉलेज हो गया, करंट अफेयर हो गया, इंग्लिश लैंग्वेज हो गया, ग्रामर वोकेबलरी वाली बेसिक सी इंग्लिश लैंग्वेज आती है, 50 क्वेश्चन 50 मार्क्स। फिर आपके 60 क्वेश्चन आएंगे insurance and financial marketing awareness और knowledge of life insurance and financial sector. ये बहुत इंपॉर्टेंट सेक्शन है, मैं अभी कोशिश करूंगा कि इसके ऊपर एक ई बुक वगैरह हम इसके बना पाएँ, बट उसमें थोड़ा सा टाइम लगेगा, है ना, एक 15 से 20 दिन का भी टाइम लगेगा, because AO की वैकेंसी आनी एक्सपेक्टेड थी तो तब से हम इस पर काम कर रहे हैं, बट किसी भी चीज़ को बेस्ट बनाने में टाइम लगता है। आप लोग एप्लीकेशन डाउनलोड कर लेना, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिलेगा, वहाँ पे हम कुछ फ्री क्विजेस वगैरह भी प्रोवाइड करेंगे, है ना, तो उनको आप सॉल्व करते रहिएगा, मैथ के, रीजनिंग के, जीके के, या फिर इंश्योरेंस और फाइनेंशियल मार्केटिंग अवेयरनेस के, उसमें आने स्टार्ट हो जाएंगे कुछ टाइम के बाद, ठीक है, तो उसको ज्वाइन कर लेना।
अब क्या है भैया, ये कहानी क्लियर हो गई, यानी कि 160 क्वेश्चन होंगे 160 मार्क्स के, और ये कहानी आपको देखनी नहीं है। बेसिकली LIC agent और LIC employees के लिए एक ही एग्जाम होता है, तो ये इनका अलग से दिया हुआ है, आपने देख लिया, प्री का हो गया, मेंस का हो गया। अब क्या होगा, आपका इंटरव्यू होगा। इंटरव्यू के जो मैक्सिमम मार्क्स हैं वो 40 मार्क्स, यानी कि 40 नंबर का आपका एक इंटरव्यू होता है। और ये इंटरव्यू ना बहुत कठिन नहीं होता, बेसिक सा इंटरव्यू होता है। जैसे आप मतलब अगर आप फेज़ 2 को क्वालिफाई कर रहे हो ना, that means आप ये इंटरव्यू को आराम से क्वालिफाई कर पाओगे, ठीक है। ऐसा कुछ ये बहुत हार्ड एंड फास्ट नहीं होता है। और ठीक है, तो इसमें ऐसा कुछ तो है नहीं कि आपको स्पेशली कुछ अगर आपने ग्रेजुएशन या पोस्ट ग्रेजुएशन में किया हो तो उसके एक्स्ट्रा मार्क कुछ मिलने नहीं है। और ठीक है, चलो इसके बाद क्या है, marks obtained in the main examination only will be considered for shortlisting for the interview. और बाद में जो आपका जो भी मार्क्स अपने स्कोर किए होंगे इंटरव्यू में एग्जामिनेशन में लगा आपकी मेरिट, तो ये पूरी कहानी होगी। यानी कि फेज़ 2 का बेसिकली जो एग्जाम होने वाला है वो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। प्लस में इंटरव्यू के मार्क्स मिला दो, उसके बेसिस पे आपकी मेरिट लिस्ट बनेगी और आप सेलेक्ट हो जाओगे, ठीक है। ये कहानी है। और अब क्या है भैया, चॉइस ऑफ एग्जामिनेशन सेंटर्स आपका अकॉर्डिंग टू the division ही रहेगा, यानी कि आप एक ही डिवीज़न में अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। ऊपर ही मैंने आपसे बात करी थी, जिस भी डिवीज़न में आप अप्लाई करना चाहो कर दो, जो आपके पास पड़ता है, ठीक। और क्या है, गारंटीड बॉन्ड। हाँ, यहाँ पे बॉन्ड होता है आपका EDO के लिए, एक अंडरटेकिंग देनी होगी आपको कि आप भैया मिनिमम 4 साल के लिए यहाँ पे सर्व करोगे, और अगर आप इसे फेल करोगे तो फिर आपको लिक्विडिटी डैमेजेस देने पड़ेंगे 3 लाख रुपीज़ ओनली के। एंड इंडेमनिटी बॉन्ड, ये बेसिकली स्टार्टिंग में क्या होता है ना, इंडेमनिटी बॉन्ड जो है वो भराते हैं। कई बच्चे क्या सोचते हैं कि 3 लाख रुपया लेके देना पड़ेगा क्या, ऐसा नहीं होता। IB भराया जाता है और फिर अगर आप छोड़ देते हो 3 साल से पहले तब आपको पैसा भरना पड़ता है, ठीक। ये कहानी है, और तो कुछ खास है नहीं, मैंने आपको I guess सारी की सारी इन्फॉर्मेशन दे दी है कि भाई क्या क्या कैसे होता है। इसके अलावा आपका एप्लीकेशन फॉर्म फीस जो है वो 750 रुपये है SC ST candidate को छोड़ के। इन्होंने वुमेन कैंडिडेट वाला ऐसा कुछ, ठीक है, ऐसा कुछ सीन नहीं है। अगर SC ST candidate नहीं है तो आप 750 रुपये भरिएगा। एंड और क्या है ना ना ना, ठीक है, चलो यार, और सब कहानी इसमें कुछ खास है नहीं। आपको जो भी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन थी मैंने आपको दे दी है, अच्छे से पढ़ाई करिए, सिलेक्शन लीजिए। और हाँ, इंटरव्यू में एक बात याद रखना, ये क्वेश्चन ज़रूर पूछा जाएगा कि क्या आप सर्व कर पाओगे। आपको घर पे वो ना सीधा आपको डेटो बोलेंगे कि तो घर पे जाके सेल्स करनी पड़ेगी, कि आप उसके लिए कंफर्टेबल हो, ऑन फील्ड जॉब कर पाओगे, हाँ या ना। इंटरव्यू में ये मेन क्वेश्चन होता है, उनका मेन पर्पस यही होता है कि भैया देखना कि तुम्हारे को इंश्योरेंस वगैरह की नॉलेज ठीक ठाक है, बात करने में ठीक ठाक हो, कस्टमर को तुम अपना बना पाओगे, अगले आईए को आप ट्रेनिंग इस तरीके से दे पाओगे वो LIC के लिए काम अच्छा करे। और दूसरी बात कि भैया आप भी कंफर्टेबल हो फील्ड जॉब करने में या नहीं, है ना। तो ये जो है इसकी मेन कहानी रहती है। बाकी कोई आपको डाउट वगैरह हो तो कमेंट सेक्शन में डाल देना। एंड अभी फ़िलहाल इस सेशन को मैं एंड करता हूँ। Thank you so much, God bless you all, take care and bye bye.